नमस्कार दोस्तों, आधार कार्ड से रिलेटेड एक बहुत ही ज़रूरी क्वेश्चन आता रहता है, कॉमन, और एक क्वेश्चन आपके मन में भी हो सकता है। सवाल यहाँ पर यह आता है कि एक आधार कार्ड के साथ में हम कितने मोबाइल नंबर लिंक कर सकते हैं या फिर एक मोबाइल नंबर हम कितने आधार कार्ड के साथ में लिंक कर सकते हैं। तो कहने का मतलब है कि कोई ज़रूरी तो नहीं कि आपके जो फैमिली मेम्बर में है वो एक से ज़्यादा भी सदस्य हो सकते हैं और सबका आधार कार्ड हो सकता है, लेकिन मोबाइल नंबर की बात करें तो आपके घर में एक ही मोबाइल नंबर अवेलेबल हो सकता है। तो क्या मेरे आधार कार्ड में एक मोबाइल नंबर लिंक है तो क्या मैं दूसरे आधार कार्ड में यही सेम मोबाइल नंबर लिंक कर सकता हूँ? तो यस, इसका आंसर है यस, आप कर सकते हो। आप एक mobile number multiple Aadhaar card में लिंक कर सकते हो। और अब हम दूसरे क्वेश्चन की बात करें कि एक आधार कार्ड के साथ में कितने मोबाइल नंबर लिंक आप कर सकते हो, तो इसका आंसर है एक, मतलब एक आधार कार्ड में आप एक मोबाइल नंबर लिंक कर सकते हो। ऐसा नहीं कि आधार नंबर एक ही है और आप दो मोबाइल नंबर उसमें लिंक करो, ऐसा नहीं है। अगर पहले से कोई है, अगर वो गुम हो गया है तो उसके बदले में आपके new mobile number Aadhaar centre में जाके आप लिंक करा सकते हो और पुराने वाले को भूल जाइए, जो भी ओटीपी आएगा आपके नए मोबाइल नंबर में आएगा। तो मेरे ख्याल से एक छोटा सा वीडियो से आपको कंफर्म हो गया होगा। और अगर आपके मन में अभी भी किसी प्रकार का कोई क्वेश्चन है तो मुझे कमेंट्स करके पूछ लेना, उसका रिप्लाई आपको हंड्रेड परसेंट मिल जाएगा। चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।